बंधनिय मात्री शक्ति भद्व पुर्शो हमारा जो व्यादी की तियास है बहुत प्राचीन है एक अरव 96 करोड 8,53,124 वर्स पुराना है एक वो भी काल था आज से लगबग कह सकते हैं 5000 वर्स से पहले तक का काल जब कोई मत दूसरा था ही नहीं केवल एक ही मत था, एक ही विचार था, एक ही संस्क्रिती थी और वो थी वैदिक संस्क्रिती इतने लंबे काल था कि इस 5000 वर्स के काल को छोड़ दीजी पूरा वैदिक काल ही रहा है आधुने की इतियास में इसका कहीं वर्णन तो आता नहीं है लेकिन हमारे पूरवज रिश्यों ने एक एक दिन की गणना करके इस लंबे काल को संयोक्त करके रखा है इस लंबे काल का इतियास उन्होंने बचा के रखा है इसलिए इस प्राचीन इतियास को संस्कृति को परंपराओं को हमें समझने का प्रियास करना चाहिए सामाने रूप से भी कह दिया जाता है कि Old is Gold वो इसलिए का जाता है कि जो वैदिक परंपराएं, वैदिक रिती रिवाज, वैदिक जान विज्यान, वैदिक संस्कृति वो महान थी है और रहेगी, उसमें कभी भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ, आगे भी नहीं होगा, ये आजकल जो अशांती देखी जाती है, दुख, वैदिक संस्कृति को भुला देने के काण ही ये ववस्ता हो गई है, जब ये मत कोई भी नहीं था, पांच जार वर्ष पहले, तो भी तो लोग जीवित थे, तो भी तो कोई संध्या उपासना करते होंगे, तो भी तो किसी व्यवस्तापक को मानते होंगे, इसलिए हमें उसी परंपरा में लोटना पड़ेगा, अगर पूरे विष्व में हम चाते हैं कि शान्ती हो, सुक समर्द्धी हो, तो उसके लिए उनी वैदिक परंपराओं में जाना पड़ेगा, क्योंकि यहां मत भेद हैं, एक मत दूसरे से भिन है, उनमें आपस में विर जाती, एक खानपान नहीं हो जाता, इस दुनिया में सुक शान्ती की प्राप्ती नहीं हो सकती, उसके लिए ईश्वर ने चरिष्टी के आरम में ही वेद जान दिया था, अगर वेद के अनुसर जीवन चलाएंगे, तो उसमें बिलकुल भी कोई शक नहीं है, संदे नहीं ह कोई भ्रम नहीं है, कि हम सुक शान्ती की प्राप्ती नहीं कर पाएं, लेकिन कुछ जिनकों कहते हैं, कुछ धर्म गुरुओं ने, अपने मत के अनुसर, अपने विचार के अनुसर, अपने शिश्य बना रखे हैं, लंबी-लंबी सभाएं करते हैं, वेद मत का खंडन करते हैं, इसलिए वेद मत का खंडन करने से इन दुखों में ब्रदी होती है, हमारे रिश्यों ने सिद्धान दिये हैं, और ये भी कहा है, कि ये सभी विद्वान अगर एक साथ बैठ कर, सत्य सत्य का निर्ने करें, सत्य को अपनाने और जूट को, मिध्या को छोड़ने का प्र जाना नहीं चाहता, वेद जो कि इश्वर्य जान है, इसमें कोई इतियास नहीं है, केवल और केवल विद्ध्या है, वो विद्ध्या जिससे हमें जान विज्ञान की प्राप्ती होती है, ना किशी व्यक्तिविशेस का नाम है, ना किशी सांसारी घटना का नाम है, ना वेद के नुसार जीवन नहीं चलाएंगे, वेदों को नहीं पढ़ेंगे, वेदिक सिद्धानतों को नहीं जानेंगे, इसके लिए बहुत सरल है, हमारे एक महरशित दयानन्द हुए है, जिनोंने इस विद्या को संस्कृत से हिंदी में, हिंदी सीकर हिंदी में, हम मनुश्य के सामने प्रस्तुत गिया उनका रचित एक काल जई गिरन्त है जिसका नम है सत्यार्ज परकाशD. उस एक मुष्टक के पड़ने से, जानने से, समझने से इतनी जानकारी हमें प्राफ्थ हो जाएगी, कि बहुत सारे हमारे जो प्रसन हैं, उनका समाधान हो जाएगा, बहुत सारी जो भरांतिया हैं, वो मिट जाएंगी, उसके अनुसार जीवन चलाएंगे, तो उसके अनुसार जीवन चलाने से, बहुत सारे हमारे जो दुख हैं, वो भी मिट जाएंगे, लेकिन जीवन को जी जाता है दिश्विओं कि इसे दान्त को जीवन में उतारा जाता है जैसे भोजन कितना भी स्वादेश्ट हो जब तक हम उसकी प्राप्ति नहीं करेंगे उसका वक्षन नहीं करेंगे उसको नहीं खाएंगे हमारे सामने बेसक पुरोज के रख दिया गया हो लेकिन उसका अब तभी मिलेगा जब जान कर समझ कर वैसा हम जीवन में उतार देंगे वैसा हम प्रियास करेंगे कि उन से दान्तों का अपना लेंगे और वो कोई लंबे चोड़े से दान्त नहीं है एक कदम बढ़ाएं कैसे सत्य नहीं का पालन करना शुरू कर दें आगे स्वता ही एक कदम बढ़ाईएं सामन नसी बात है एक ऐस एक्षित अनपड़ विक्ति भी जानता है कि सत्य क्या है असत्य क्या है पक्षपात क्या है और पक्ष क्या है न्याय क्या है अन्याय क्या है यह तो सामन विक्ति जानता है इसलिए जब एक कदम सत्य की और बढ़ा देंगे ब्रत लेंगे के जूट का आचर नहीं करना, जूट नहीं बोलना, जूट नहीं मानना, तो निश्चित रूप से हम आगे बढ़ना प्रारंब कर देंगे, इश्वर ने इतना सामर्थ है, हमारे शरीर में दिया है, कि हम सभी दुखों से छूट सकते हैं, इश्वर की विद्या, वेद विद्या, इतनी महत्वपून है, इसके बारे में वर्णना आता है, कि जतना सुख इस प्रत्वी पे, या ब्रहमाण के सब पदार्तों से में प्राप्त होता है, वो सुख इस विद्या की प्राप्त होने वाला सुख जो है उसकी तुलना में हजारवें अंस के बरावर भी नहीं है इसलिए वेद विद्या, इश्वर की विद्या, रिश्यों की विद्या अपना गर के ये ब्रह्मान के अपदार जीवत चलाने के लिए तो हैं लेकिन ये साध्य नहीं है, साध्य तो इश्वर है, इन से हम यधायोग उपकार लेवें और जो जो भी करना करतव्य है उसको करें, जीवन में कुछ एक कारिये हैं जिलको हमें करना चाहिए, तो क्या क्या कारिये हैं मुख्य करके हम सत्यक आचन करते हैं, पक्षपात रहित वेवार करते हैं, तो ये पहला कारिय हो जाता है, दूसरा कारिया है, इस वेद विद्या को पढ़ें, समझें, रिश्यों के ग्रंतों को पढ़ें, उसकी द्वारा हमें इस विद्या की प्राप्ति हो जाएगी, ती परमपरा में जो भी बाई ये प्राणायम है या अभ्यंतर प्राणायम है इन में से एक भी लेंगे एक भी प्राणायम कर देंगे तो ये तीसरा कारी हो जाएगा कि विद्या फिर धार्म फिर योगा अभ्षास और प्राणायम चार सीजें होगी और आगे अधिक्तिव रग प्रतिदिन बिगाड़ते हैं, मलमूत्र के माध्यम से, वाहनों के माध्यम से, पशीने के माध्यम से, या स्वास पर स्वास के माध्यम से, उतने वायू की शुद्धी जब तक नहीं करते, तो हम दोशी हैं, अपरादी हैं, इतना निवारण तो हमें प्रतिदिन हवन के माध सबसे अधिक देशों में देखा जाने वाला सरवादिक लोगप्रिये और सबसे अधिक फैलोवर्स के साथ पूरी दुनिया में आरे समाज के विचारों का परचार करने वाला एक मात्र चैनल वैदी परचार